StoryJam में आपका स्वागत है। यहाँ सुनेंगे कुछ Kahaniyan नई, कुछ पुरानी, कुछ अपनी, कुछ बेगानी। जो लोग Amrita Pritam के लेखन को अच्छी तरह से जानते हैं, वो उनके जीवन में प्रेम की उथल-पुथल से भी वाकिफ़ हैं। Sahir Ludhiyanvi के लिए उनका अटूट प्रेम और अपने पार्टनर Imroz के साथ बिताए लंबे प्यार भरे दशक दोनों उनके जीवन का अभिन्न हिस्सा रहे। Imroz ने खुद एक कलाकार होते हुए भी अमृता को हमेशा वो सम्मान दिया जो उन जैसी महान लेखिका का हक था। अमृता का जीवन और लेखन एक विशाल वृक्ष सा बढ़ता रहा, फैलता रहा और Imroz उस वृक्ष के साए में तृप्त रहे। Amrita Pritam ने अपनी पुस्तक Saat Sawal में विभिन्न क्षेत्रों के कलाकारों के इंटरव्यूज लिए। उन्होंने Imroz का इंटरव्यू भी लिया। ये साक्षात्कार जीवन और कला, craft और धर्म पर उनके विचारों की एक झलक है। अमृता के प्रश्न वैसे ही सटीक और बेबाक हैं जैसे उनका लेखन। Imroz के जवाब शांत और गहरे हैं जैसे उनका प्यार। उन सात सवालों में से एक किताब के इस एक्सर्प्ट में। अमृता पूछती हैं, जिंदगी का कोई ऐसा हादसा बताएंगे जिसने धर्म और समाज की या वक्त के इंसाफ की स्थापित कीमतों के सामने पहली बार कोई सवालिया निशान लगा दिया हो? जवाब में Imroz कहते हैं, दादा दादी जीते थे। उनके पांच बेटों में से सिर्फ सबसे बड़े का ब्याह हुआ था, मेरा बाप, और सब कंवारे थे। ज़मीन थोड़ी थी जिससे दुखम सुखम सबका गुजारा कठिनाई से ही हो रहा था। ब्याहे हुए लड़के का भार औरों को रड़कने लगा तो दादी ने माल डंगर वाले अहाते में एक कोठरी डलवा दी। बड़े बेटे को उसके टब्बर के साथ अलग कर दिया। घर में और अहाते में सिर्फ चार कदम की दूरी थी। वैसे दोनों आमने सामने थे। जब तक मेरी माँ जीवित रही, दोनों घरों के बीच का ये थोड़ा सा फासला जैसे कोसों का बना रहा। पर माँ मर गई और मेरी छोटी बहन जब कोई नौ बरस की थी, चूल्हे पर कच्ची पक्की रोटियां थापने लगी तो दादी को बेमाँ के इन बालकों पर ममता आ गई। फिर वह कभी आते जाते बालक को बुलाकर रोटी का टुकड़ा देने लगी। दादा भी बालकों को लिहाफ में बिठाकर पुचकारने लगे। मेरे कुंवारे चाचाओं में से बड़ा चाचा सुंदर नंबरदार हो गया था और छोटे चाचा खेत जोतते थे। हमारे गांव में जो आदमी ढंग से खेतों का काम नहीं करता लेकिन ऊपर के काम करता है, उसे सब नंबरदार कहने लगते हैं। सो मेरा ये नंबरदार चाचा बस सानगी बजाता था।
और फिर मेरी लगी किसी ने ना देखी वाली बात हो गई। सानगी बचाने वाले चाचा को गाँव की करालों की बेटी बंसों से इश्क हो गया। मुझे याद है, बंसों के घर में कोई नया कमरा बनाया जा रहा था जहाँ घर वाले दिन भर गारा बनाते और ईंटें ढोते थे। और मेरा चाचा भी सानगी को भुलाकर बंसों के घर पर गारा बनाने बैठ गया। ये हीर निमाणी ईंटें ढोवे और रांझा ढोवे गारा वाली कोठरी नहीं बन रही थी, ये तो सयालों के भैंसे चराने वाली हालत थी। बंसों ने अपनी माँ की चोरी से सुंदर चाचा के लिए भी चूरी कूटी होगी या नहीं मैं नहीं जानता। मुझे भी होने की खबर तब हुई जब सारे गाँव को हुई कि एक रात घर का दरवाज़ा बंद करने के लिए बंसो बाहरी दहलीज के पास आई तो दहलीज को लांग कर बाहर ही निकल गई, भीतर घर की ओर नहीं लौटी। और अगले सवेरे गाँव में न बंसो थी, न सुंदर चाचा। बंसों के घर के लोग जट नहीं थे, कराल थे, जिन्हें शहरों में लोग आहलूवालिया कहते हैं। इसलिए घर को जो आग लगी थी उसका धुआँ अंदर ही बंद करके मुँह सिए बंसों की तलाश में निकल गए। हमारा ये गाँव चक नंबर छत्तीस लायलपुर से बारह कोस दूर था। बंसों के घर के लोग सीधे लायलपुर गए। वहाँ उन भटकते हुए लोगों को एक टैक्सी वाले ने खबर दी कि वो दो प्रेमियों को लायलपुर के दूसरे छोर पर एक गाँव के पास उतार आया है। सुराग मिल गया तो प्रेमी भी मिल गए। बंसों के घर वालों ने तब भी मुँह नहीं खोला, लेकिन लड़की को बाँध कर घर ले आए और उसे पीछे वाली कोठरी में डाल दिया। सुंदर से उन्होंने कुछ नहीं कहा, नहीं तो जाने गर्म ताव कईयों के सर उतर जाते। लेकिन टूटती को जग ने जान लिया था, इसलिए बंसों के घर वालों ने एक दिन बंसों को लायलपुर ले जाकर किसी दहेजू बुढ़े के पल्ले बाँध दिया। भट्टी पर कुछ दिन चर्चा पकती रही, लेकिन चिंगारियाँ दोनों पक्षों में से किसी के भी कपड़ों पर नहीं पड़ी। सिर्फ़ कुछ चिंगारियाँ थीं जो गाँव के लौंडे लारों ने चुन ली थीं और वो कभी कभी उनके होठों पर जल उठती थी। ये भी कह सकता हूँ कि वो लौंडे लारे छोटे छोटे किस्सा गो थे, जिन्होंने बंसों और सुंदर को लेकर कुछ तुकें जोड़ ली थीं। लेकिन जब वो अकेले दुकेले होते थे तभी मुँह खोलते थे। गाँव में किसी के सामने मुँह से बात नहीं निकालते थे। मुझे सिर्फ़ एक ही बोल याद है, जो आपस में हँसी मज़ाक करते हुए वो लड़के गाया करते थे। मुझे सानगी बना ले सुंदर, कंधे से तेरे बचती रहूँ। और फिर एक दिन अचानक बाज टूट पड़े। किसी होनी का वहम गुमान भी नहीं था। गाँव के नंबरदार से पानी के कारण लगती आ रही थी, लेकिन बात कहा सुनी तक ही होती थी। कभी किसी ने दूसरे पक्ष को काटने मारने की बात मुँह से नहीं निकाली थी।
लेकिन एक शाम को नंबरदार के दोनों कड़ियल जवान भांजे बर्छियाँ लेकर चाचाओं के खेत में पहुँच गए। एक ललकार मारी और चाचाओं पर टूट पड़े। और उस समय खेत में सिर्फ मेरा दादा था और एक चाचा। वो सानगी वाला सुंदर चाचा नहीं था। दादा ने अपनी लाठी से बर्छी का वार रोक लिया, लेकिन चाचा के सिर में बर्छी लग गई। उस समय चाचा ने एक बर्छी वाले को कमर से पकड़कर पटक दिया और उसी के हाथ की बर्छी छीन कर उसके पेट में घोंप दी। दादा गतके का खिलाड़ी था, इसलिए बर्छियों के वार रोकता रहा। दूसरे बर्छी वाले को भी दादा और चाचा ने गिराकर उसकी बर्छी उसी के पेट में घोंप दी। मिनटों में ये दो कत्ल हो गए तो गांव पर थाना चढ़ाया। नंबरदार का खाता पीता घर था, इसलिए मेरे दादा, तीनों चाचा और मेरा बाप सब बांध लिए गए। मुकदमा चला। मेरा बाप, सुंदर चाचा और छोटा चाचा मौके पर नहीं थे, इसलिए तीनों बरी हो गए। लेकिन दादा को और एक चाचा को फांसी की सज़ा सुना दी गई। अपील की गई तो चाचा की फांसी की सज़ा काले पानी की हो गई और दादा की मुल्तान जेल में चौदह बरस की। गांव में बुझी हुई आग फिर सुलगने लगी। लोग अंदाज़ा लगाते थे कि करालों ने नंबरदार को पैसा चढ़ाया था, जिससे उन्होंने अपने हाथ बचा लिए, लेकिन जाटों के हाथ लहू से भिगोकर अपना बदला ले लिया। मैं आज तक नहीं जानता कि यह अंदाज़ा कितना सच है और कितना झूठ। मैंने सिर्फ बर्बाद होता घर देखा है और सुंदर चाचा की वो सानगी सुनी है जो आधी आधी रात तक बहनों की तरह बजा करती थी। आशा है ये रीडिंग आपको पसंद आई होगी। अपने कमेंट्स आप ज़रूर शेयर करें यहाँ या फिर मुझे ईमेल करके। मेरा ईमेल आईडी है contact at crisp creatives dot com. अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी, लेख या कविता के साथ। तब तक अलविदा।